हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु राव और आप सभी का स्वागत है MyRecipes के किचन में। आज हम बना रहे हैं Mutton Curry. तो ये Mutton Curry हम बिल्कुल देसी स्टाइल में बना रहे हैं। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगती है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और रेसिपी को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है मटन। तो मटन मैंने 750 ग्राम लिया है और बिल्कुल फ्रेश मटन यूज़ करना है। आप चाहे तो उसके छोटे टुकड़े कर सकते हैं या नॉर्मल नॉर्मल रख सकते हैं। तो यहाँ हमने इसे अच्छे से धो लिया है और अब इसे करेंगे हम मैरिनेट। मैरिनेट करने से जो मटन होता है ये बहुत जल्दी कुक हो जाता है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे मैरिनेट करने के लिए हमने लिया है दही। दही इसको सॉफ्ट रखता है, जूसी रखता है और उसका टेस्ट भी बढ़ाता है और बहुत जल्दी इसे कुक कर लेता है। तो हमने इसलिए दही लिया है और उसमें डाल देंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक और कुछ पाउडर मसाले। तो पाउडर मसाले में हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है, धनिया पाउडर, गरम मसाला और डाल दिया है इसमें हल्दी पाउडर। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैरिनेट करके आप आधे से एक घंटे तक जितना आप समय उसे ज़्यादा रखेंगे वो उतने ही जल्दी कुक हो जाता है। पर हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है इसलिए हम इसे आधे घंटे तक ही रख पाएंगे। तो इसे हमने मैरिनेट कर लिया है और अब इसे ढक कर हम आधे घंटे के लिए इसी तरीके से रख देना है। और अब तैयार करेंगे हम पेस्ट। तो पेस्ट की तैयार करने के लिए हमने लिया है प्याज ली है, तो मैंने तीन बड़े प्याज ली हैं। यहाँ लिया है ज़ीरा, लौंग और ये चने की दाल। चने की दाल से जो हमारा ग्रेवी होता है ये थिकनेस बढ़ाता है। यहाँ लिया है काली मिर्च, जावित्री और ये है खसखस, ये नारियल है, शाही जीरा और इलायची। तो बस इतनी ही चीज़ें चाहिए हमें पेस्ट बनाने के लिए। और अभी हम पेस्ट तैयार करते हैं। और जब हम तड़का तैयार करेंगे तो उसमें हमने ली है यहाँ पे दालचीनी। तो दालचीनी के दो से तीन टुकड़े लिए हैं यहाँ पे। और ये है पत्थर के फूल जिसे छबीला कहते हैं, स्टोन फ्लावर कहते हैं। और ये लिया है स्टार फूल। तो स्टार फूल तो नॉर्मल सभी दुकान में ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। और ये है मसाला इलायची। तो अभी चलिए हम पेस्ट बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो इसका मसाला बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है और उसमें थोड़ा सा तेल डाल के हमने नारियल को अच्छे से भून लेना है। और जब एक गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। तो इसे प्लेट में निकाल लिया है हमने। और अभी उसी तेल में हमने चने की दाल को भी भून लेना है, वैसे ही गोल्डन ब्राउन, और प्लेट में निकाल लेंगे। और अब बचे हुए तेल में ही या थोड़ा सा तेल अगर आपको लगता है कम है तो आप उसमें और थोड़ा सा तेल ऐड करके प्याज को अच्छे से भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो यहाँ प्याज अच्छे से भुन चुकी हैं, बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। इसमें हमने डाल दी है लौंग, काली मिर्च, इलायची और जावित्री, शाही जीरा, ज़ीरा और खसखस डाल देना है। और इन सबको हम एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही भून लेंगे।
इसे ऐसे ही हमने बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनना है क्योंकि वे जलना नहीं चाहिए। हमने तेल भी इसमें डाल दिया है, प्याज के साथ भून रहे हैं तो ये अच्छे से भुन जाएंगे। और अब इसमें हमने जो भुनी हुई दाल और नारियल के टुकड़े हैं इसे भी इसमें मिक्स कर लिया, फ्लेम को ऑफ कर दिया है और अब इसे ठंडा करके पेस्ट तैयार कर लेंगे। और अब हम Mutton Curry बनाने के लिए शुरुआत कर रहे हैं। तो यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। तो यहाँ मैंने तीन बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है और अब इसे हल्का सा गर्म होने देंगे। जैसे हल्का सा धुआं आता है तब तक कि इसे बस गर्म कर लेना है। और अब इसमें डाल दिया है तेज़पत्ता। यहाँ एक से दो हमने तेज़पत्ता यूज़ किए हैं। और इसमें डाल दी है दालचीनी, स्टार फूल और मसाला इलायची। हमने ये भुना नहीं है और इसे हमने पेस्ट नहीं किया है। हमने इसे तड़के में इसलिए डाला है क्योंकि हम अगर इसका पेस्ट बना के डालते तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता जितना ये खड़े मसाले बनाने में और इसमें डालने में जो टेस्ट आता है। बिल्कुल देश गांव में जब बनाते हैं Mutton Curry तो इसी तरीके से बनाते हैं। और अब इसमें हमने तैयार किया हुआ पेस्ट भी डाल दिया है और इसे लगभग एक मिनट तक हम अच्छे से भुन लेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट। यह हम हमने इसलिए जल्दी से ऐड किया है क्योंकि पहले ही हमने जो मसाला तैयार किया था उसमें हमने काफ़ी समय से भून लिया था, तो ये काफ़ी मतलब रेडी हो चुका था, इसलिए हमने इसके साथ में ऐड किया है अदरक लहसुन का पेस्ट। और अब ऐड करेंगे जो मीट का फ़ैट होता है। जब आप मीट धोते हैं तो जो मीट का फ़ैट होता है उसे निकाल लेना है और जब हम मसाला भूनते हैं तो उसके साथ में भूनना है। तो इससे होता है कि इसमें जो ऑयल निकलता है फ़ैट का, वो जब हमारे जो मसाले के साथ में मिक्स हो जाता है तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है मीट में। और अब इसमें हम पाउडर मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर ऐड किया है। और अब ऐड करेंगे मीट मसाला और इसे लगभग हम एक मिनट तक अच्छे से भुन लेंगे। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पर ही हमें ये सब प्रोसेस करनी है। और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो यहाँ मैंने मिक्सी पॉट को थोड़ा सा पानी डाल के घोल लिया था, वही पानी हमने इसमें यूज़ किया है। और अब ऐड करेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डाल दिया है हमने नमक। और अब इसमें ऐड करेंगे हम धनिया धनिया। तो यहाँ मैंने हरा धनिया लिया है, तो हरी धनिया को चॉप करके ये डाल रही हूँ। आप चाहे तो हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और हरी धनिया का पेस्ट बनाकर भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पर हमने पहले ही अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया था, इसलिए हमने इसका पेस्ट तैयार नहीं किया है और हरे धनिया को ऐसे ही डाल दिया है काट के। तो हमारा मसाला रेडी है। अभी इसमें हमने जो टोमेटो प्यूरी है वो ऐड करनी है। तो टोमेटो प्यूरी जब आप बनाते हैं तो उसमें जो देगी मिर्च होती है वो आधा चम्मच डाल के तो आधा चम्मच डाल के हमने इसे पीस लिया था। तो इससे कलर बहुत अच्छा आता है ग्रेवी में, इसलिए हमने देगी मिर्च और टमाटो को एक साथ पीस लिया और इसे मिक्स कर लिया है। ये ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा देता है देगी मिर्च से। तो इसे एक से दो मिनट तक हम इसे ढक के पका लेंगे मसाले को। तो यहाँ आप देख सकते हैं मसाले में ऑयल ऊपर आ चुका है, मसाला अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू, क्योंकि ये आलू जो होता है, ये आलू जब हम इसमें डालते हैं तो आलू का स्टार्च इसमें ग्रेवी में और थिकनेस देता है और जो ग्रेवी होती है ये अच्छे से गाढ़ी हो जाती है। और साथ में हम डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ मीट और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये जो आलू हमने डाला है ये ऑप्शनल है, बट हम जब एक कंट्री साइड Mutton Curry बना रहे हैं तो वहाँ पे क्या है, सब्जियों को थोड़ा सा मिक्स किया जाता है, तो गाजर भी डाली जाती हैं, पर हमने यहाँ ओनली आलू का यूज़ किया है। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स किया है। दस मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे पकाना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे पकाया है। तो जो मैरिनेशन करते वक्त हमने दही डाला था उस वजह से इसमें थोड़ा सा ग्रेवी सी बन गई है। तो अब हम ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पानी आप अपने आ, जितनी आपको थिक या आ, पतली रखनी है ग्रेवी उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड करना है। तो मुझे ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो मैं आधा ग्लास और पानी इसमें ऐड करूँगी। तो मेरे लिए सफिशिएंट है इतनी ग्रेवी। तो आप अपने आ, कितने आपको ग्रेवी थिक चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डालना है। तो ये परफेक्ट है। अभी हम इसमें लगा लेंगे लीड। तो अभी हम कुकर का ढक्कन लगा लेंगे और छः सीटी आने तक का वेट करेंगे। तो मैं छः सीटी मीडियम फ्लेम पर रखना है फ्लेम को। तो यहाँ छः सीटी आने के बाद में ठंडा हो गया कुकर और हमने इसे ओपन किया है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है और हमने इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और लाइक करना ना भूलें। साथ में और भी रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.